दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे सिंह लव राशिफल जून 2023। जून का महीना सिंह राशि वालों, लियो साइन वालों आपके लिए कैसा रहेगा, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों जून महीने का लव राशिफल जाने उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें बस सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों जून के महीने में तीन ग्रहों में परिवर्तन होंगे, ग्रह परिवर्तन होंगे, जिसमें से बुध दो बार परिवर्तन करेगा और एक बार सूर्य परिवर्तन करेगा। गोचर में तीन घटनाएं होने वाली हैं जो निश्चित रूप से आपके रिलेशनशिप में बड़ा बदलाव लेकर आएंगी। इस महीने की ग्रह स्थितियां जो कहती हैं पहले मैं आपको बता देता हूं, उसके बाद में हम आगे बात करेंगे कि अगर आप सिंगल हैं तो क्या स्थिति रहेगी, लव लाइफ की क्या स्थिति रहेगी, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की क्या स्थिति रहेगी, मैरिड लाइफ की क्या स्थिति रहेगी और एक्स्ट्रा अफेयर की क्या स्थिति रहेगी। सभी रिलेशनशिप के बारे में बात करेंगे। उसके बाद में वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे तीन राशियों के नाम। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका है या बनता है तो आपके लिए महीना लकी बन सकता है। आइए जानते हैं सबसे पहले ग्रह स्थितियां। 7 जून को वृषभ में बुध जाएंगे, उसके बाद में 24 जून को मिथुन में बुध जाएंगे और 15 जून को मिथुन में सूर्य का प्रवेश होगा। ये तीन ग्रह स्थितियां गोचर में बदलेंगी जून के महीने में और शनि वक्री भी होंगे जून के महीने में। आइए जानते हैं सबसे पहले स्थितियां क्या कहती हैं। सबसे पहली स्थिति तो ये है कि जो लोग सिंगल हैं उनके लिए अगर हम बात करें तो विशेष रूप से जो बिल्कुल सिंगल हैं उनकी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर स्थितियाँ बहुत ज़्यादा खास बन रही हैं, क्योंकि एक तो आपके द्वितीय बुध बनते हैं और बुध का परिवर्तन दो बार हो रहा है। तो जो लोग बिल्कुल सिंगल हैं उनके लिए पहली स्थिति ये है कि अगर अभी तक किसी से बातचीत कर रहे थे तो वो व्यक्ति आप पर भरोसा नहीं कर पा रहा था या आप भी उस पर भरोसा नहीं कर पा रहे थे। अब उस व्यक्ति से आपका थोड़ा टाइम ज़्यादा, आपको वो व्यक्ति टाइम ज़्यादा देगा और स्थितियाँ ये बन जाएंगी कि 7 जून के बाद में आपसे ज़्यादा से ज़्यादा वो बातचीत करने लगेगा और 7 जून से 16 जून के बीच में ये स्थितियाँ बराबर चलती रहेंगी, खूब बातचीत आपकी होगी। उसके बाद में एक अच्छी दोस्ती आपकी ज़रूर हो जाएगी इस महीने, विशेष रूप से 24 जून के आसपास में अच्छी दोस्ती उसके साथ में हो जाएगी, जब वो अपनी हर बात आपसे शेयर करने लगेगा, एक आप बेस्ट फ्रेंड बन जाएंगे उसके। लेकिन इस जल्दबाजी में बिल्कुल मत पड़िएगा कि मैं तो ये हूँ, मैं वो हूँ और मैं तो ऐसा हूँ, मेरे पास ये है वो है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अभिमान में या ईगो में आकर के किसी भी प्रकार से जिद मत कीजिएगा कि नहीं मुझे दोस्त नहीं बनना है, मुझे तो यही करना है या ये बनना है। तो वो चीज़ें आपको दोस्ती के लायक भी नहीं समझेंगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। वहीं अगर हम लव लाइफ की बात करें, यानी कि एक तरफा प्यार, पहले उनकी बात कर लेते हैं जो लोग एक तरफा प्यार में हैं, उनके लिए स्थितियां ये कहती हैं कि आप दोनों लोग ही एक दूसरे से एक तरफा प्यार करते हैं और बस एक दूसरे को कहीं ना कहीं, खास करके आप जो हैं वो उन्हें जताते नहीं हैं, बताते नहीं हैं। वो तो आपको काफ़ी हद तक बता भी चुके हैं। अब आपको ज़रूरी है उनसे अपने मन की बात बोलना, और अचानक से आप बोल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों लोग रिलेशनशिप में ही हैं, बस एक दूसरे को उस चीज़ का आभास नहीं करा रहे हैं। लेकिन जितना समय देते हैं, जितना एक दूसरे की केयर करते हैं, वो तो कहीं ना इस कहीं ना कहीं इस चीज़ को दर्शाता है कि रिलेशनशिप जैसी स्थिति है। अब अगर हम बात करते हैं लव लाइफ की, तो लव लाइफ में एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम दूर होने वाली है, जो गलतफहमियां चल रही थी, जो गलतफहमियां बन रही थी, वो चीज़ें दूर होंगी। आप बहुत हद तक कोई बड़ा निर्णय भी ले सकते हैं, जो किसी भी प्रकार से कोई निर्णय लेना चाहते थे और उन्हें अगर कमिटमेंट दिया है आपने और उस कमिटमेंट पे उन्हें भरोसा नहीं था और भरोसा ना होने की वजह से दिक्कतें जो आ रही थी वो समाप्त हो जाएंगी, क्योंकि उन्हें आप पर भरोसा हो जाएगा। अब बहुत अच्छी स्थितियां 16 जून के बाद में बनेंगी, जिसमें आप दोनों के बीच में प्रेम और ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन शुक्र की मंगल की स्थिति इस चीज़ को भी दर्शाती है पूरे महीने कि आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी जैसी स्थिति, चाहे वो मैरिड लाइफ हो, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो, लव लाइफ हो, सब में बनी रहेगी। अलग-अलग स्थितियों में वो बदल सकती है, लेकिन ये मान के चलिए ये थर्ड पार्टी रिलेशनशिप में आप दोनों लोग ही, ना आप चाहेंगे कि ये थर्ड पार्टी हो, ना वो पार्टनर चाहेंगे, लेकिन ये थर्ड पार्टी क्योंकि शुक्र मंगल के साथ में, वो भी द्वादश में, ये इस चीज़ को दिखाता है कि थर्ड पार्टी एक्स है, मतलब आपके पार्टनर के एक्स या आपके एक्स। तो ये थर्ड पार्टी बिन बुलाई मेहमान है और ये आपके पार्टनर की एक कमी है, कमजोरी है कि वो इस तरीके से इन्हें ब्लॉक करके भगा नहीं रहे हैं, या आपकी कमी या कमजोरी है कि आप उन्हें ब्लॉक नहीं कर पा रहे हैं, या कहीं ना कहीं आप उनके चक्रव्यूह में फंस रहे हैं। तो इसलिए आप दोनों लोगों को ये सोचना पड़ेगा कि आपको बिल्कुल भी उन्हें कोई भी महत्व नहीं देना है, तुरंत ही उन्हें अपनी लाइफ से खदेड़ देना है। वही एक ऑप्शन है। अगर वैसे मुझे लगता है कि दोनों लोग ही ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि दोनों के मन में थोड़ा-थोड़ा जो अविश्वास पैदा हुआ है बाकी बीते समय में, उसी अविश्वास की वजह से, विश्वास की कमी की वजह से ऑप्शन बना के रखने का मन भी होगा, लेकिन ऐसा ना करें तो आपके लिए बेहतर है।
उन लोगों की अगर हम बात करते हैं जो नो कॉन्टैक्ट में हैं तो उनके लिए खास स्थितियां ये बन रही हैं कि यात्राएं बहुत हो सकती हैं, पार्टनर से मिलने की बहुत कोशिश कर सकते हैं और पार्टनर के साथ में भी यात्रा हो सकती है, यानी कि कांटेक्ट में तो आ सकते हैं, लेकिन आपके साथ में भी स्थिति ये रहेगी कि बहुत ज़्यादा झगड़े, वाद विवाद, कलेश की स्थिति रहेगी, कोई अच्छे दिन नहीं बीतेंगे। मैरिड लाइफ की अगर हम बात करें तो मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा आप अपने पार्टनर से शर्तें रखें और वो आप पर शर्तें रखें, और इस बीच में यह हो सकता है कि फैमिली आपकी कुछ आपके आपके पार्टनर पर शर्तें रख दे, उस वजह से प्रॉब्लम दोनों के बीच में बढ़ जाए और इतनी नौबत आ जाए कि झगड़े, वाद विवाद, कलेश की स्थिति पुलिस केस तक करवा दे, पुलिस के झंझट वाद विवादों में फंसा दे। तो बहुत ज़्यादा लीगल इशू भी दिखाई दे रहे हैं। अगर देखा जाए तो यहाँ पर विशेष रूप से आपके पेरेंट्स की वजह से ही दिक्कतें दिखाई देती हैं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की हम बात करते हैं तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपको बहुत बुरी तरह से किसी षड्यंत्र में फंसाया जा सकता है। अगर आप अधिकारी हैं, किसी भी प्रकार से उच्च लेवल के अधिकारी या नेता हैं या बड़े बिजनेसमैन हैं और ख़ास करके डॉक्टर हैं, अगर आप कुछ नामी आप डॉक्टर हैं तो बहुत बड़ी समस्या ये होगी कि आपके एक्स्ट्रा अफेयर में आपको षड्यंत्र के तहत फंसाया जाए। कोई व्यक्ति है जिसके साथ आप एक्स्ट्रा अफेयर में और वो आपको फंसा दे, या किसी के साथ में आप सेक्सुअल रिलेशनशिप के लिए मिलें, किसी के साथ ऐसे ही मिलें और वो व्यक्ति आपको किसी षड्यंत्र के तहत फंसा दे और आपको ब्लैकमेल करने लगे, कोई बहुत बड़ा अपमानजनक स्थिति बन जाए, वो स्थिति कहीं ना कहीं आपके लिए हानिकारक है। तो इस महीने पूरे महीने ही आपको सावधान रहना है, किसी भी प्रकार से किसी भी अजनबी के साथ तो खास करके ना मिलें, और अगर ऐसा कोई पार्टनर भी है और उसके साथ में बीते समय से कोई दिक्कतें चल रही हैं तो उससे बिल्कुल मुलाकात ना करें। तो यह थी स्थिति। और हाँ, विदेश में रहते हैं तब तो आपके साथ में ये चीज़ ज़्यादा लागू होती है। यह थी स्थिति जून के महीने की। अब जानते हैं तीन राशियों के नाम। पहली राशि है वृषभ राशि, दूसरी राशि है धनु राशि और तीसरी राशि है मीन राशि। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके होते हैं तो आपके लिए महीना लकी रहेगा। दोस्तों, यह था आपका लव राशिफल। अगर आपको लव राशिफल पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।